ये लड़की नहाने जा रही थी लेकिन तबी उस पर एक अजनबी ने हमला कर दिया फिर उन लोगों ने उसे बोट पर बिठाया और समुंदर के बीचो बीच ले गए और उसे समुंदर के अंदर फैक दिया गया लेकिन उसके पैरों को लोहिक की जंजिरों से भी बांदा ग लेगी इसका मतलब वो पानी के अंदर भी सांस ले सकती थी फिर उसने एक जटके में ही जंजिरों को तोड़ दिया और जल्दी से सूपर सोनिक स्पीड से समुंदर के तट पर पहुँच गई केलियोप ने देखा कि वो दोनों अपरहन करता भी भी वहीं पर मोजुद है वो दोड़कर गई और उनमें से एक का गला गोड़ दिया और उससे पूछने लगी कि तुमने मुझे क्यों डूबाया दूसरे आदमी ने उस पर हमला करने की कोशिस की लेकिन केलियोप ने उस